पुलिस का दावा मंदिर की सीढ़ियों पर मां ही छोड़ आई थी अपनी 40 दिन की बच्ची को। नई दिल्ल्लीझंडेवालान मंदिर के बाहर से 40 दिन की बच्ची को मां के हाथ से छीनने के केस में सनसनीखेज खुलासा हुआ है। पुलिस अफसरों का दावा है कि बच्ची को कोई छीन कर नहीं ले गया था, बल्कि खुद उसकी मां ही मौरिस नगर थाना इलाके के शनि मंदिर की सीढ़ियों पर छोड़कर आई थी। इसके बाद झंडेवालान मंदिर आकर बच्ची छीनने की कॉल कर दी थी। पुलिस ने बुधवार को किडनैपिंग के तहत केस दर्ज कर लिया था। अब मामले में ट्विवि्ट आने से पुलिस मां के खिलाफ एक्शन के लिए कानूनी राय ले रही है। शुरुआती जांच में पुलिस को पता चला कि तीसरी बेटी होने से महिला परेशान थी। एक बेटी को पहले ही झंडेवालान मंदिर के बाहर आकर बाइक सवार बदमाशों के छीन कर ले जाने की कर दी कॉल। पुलिस अब महिला के खिलाफ एक्शन के लिए कानूनी राय ले रही है। माता-पिता को वहां लेकर गए, जिन्होंने उसे पहचान लिया। बच्ची को छीनने का मामला होने की वजह से सेंट्रेल जिले की कई टीमें रात भर जांच में जुटी रहीं। पुलिस टीमों ने वारदात की सीक्वेंस, बच्ची मिलने, छीने जाने की कॉल और सीसीटीवी कैमरों को खंगालना शुरू किया। पुलिस सूत्रों ने बताया कि चाइल्ड हेल्पलाइन में बच्ची के मौरिस नगर में मिलने की कॉल सवा चार बजे की है। महिला झंडेवालान पौने पाँच बजे आई, जिसने सवा पाँच बजे बच्चा छीने जाने का दावा किया। सीसीटीवी फुटेज और कॉल डिटेल रिकॉर्ड खंगालने से साफ हो गया कि महिला बच्ची को पहले मौरिस नगर मंदिर छोड़कर आई थी। इसके बाद झंडेवालान मंदिर पर आकर है। पुलिस की टीम तुरंत बच्ची की छीने जाने की कॉल की, जबकि दूसरी कॉल पाँच बज के इक्कीस मिनट बजे की थी। पुलिस की टीम मौके पर पहुंची तो वहां मंजीत नाम की महिला मिली। उसका दावा था कि करीब सवा पाँच बजे बाइक सवार दो बदमाश आए और उसके हाथों से बच्ची को छीन कर ले गए। जांच में पता चला कि मंजीत मलकागंज इलाके में रहती हैं। पति वासु रुखड़ बीजेपी। जांच के दौरान पता चला कि चाइल्ड परिवार में ही किसी को गोद दे चुकी है। पुलिस अफसरों ने बताया कि रानी झांसी रोड स्थित झंडेवालान मंदिर के बाहर मामा भांजा की मजार के करीब एक बच्ची के छीनने की कॉल मिली। युवा मोर्चा दिल्ली प्रदेश के अध्यक्ष हैं। हेल्पलाइन पर मौरिस नगर स्थित शनि मंदिर की सीढ़ियों में एक बच्ची मिली। पहली कॉल शाम एस सिक्सटीन बजे की गई थी।